तो जिसका वेट था, जिसका ट्रेलर काफी ज्यादा पसंद किया गया था, आखिरकार वो मूवी जो है वो थिएटर्स में आ जाती है। तो इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं मुंज्या मूवी के बारे में। तकरीबन जो इस मूवी की लेंथ है वो दो घंटे पंद्रह मिनट के आसपास रखी गई है। अब मूवी में क्या अच्छा है क्या बुरा है, इसके ऊपर जाने से पहले इस मूवी की कहानी पर हम फोकस कर लेते हैं। ये मूवी जो है वो मराठी लोक कथाओं के ऊपर आधारित दिखाई गई है। अब इसमें क्या होता था कि अगर ब्राह्मण के बच्चे की डेथ हो जाती है उसके मुंडन के दस दिन पहले, तो वो मुंजा बन जाता है। अब इसी के अंदर बिट्टू नाम का जो करेक्टर है वो जब अपने गांव में जाता है तो इसको मुंजा के बारे में पता चलता है, जो इसी के परिवार का एक राज होता है, एक सीक्रेट होता है। अब वो क्या है तो जब, जब आप ये मूवी देखोगे तभी आपको पता चलेगा। बिट्टू के सहारे जो है वो मुंजा आजाद हो जाता है। अब कैसे बंधा हुआ था, कैसे आजाद होता है, देखो इन सारे सवालों के जवाब तो आपको मूवी देखने पर ही पता चलेंगे। अब मुंजा की जो एक हार्डकोर इच्छा है वो ये कि भाई साहब वो शादी करना चाहता है, इसके लिए वो किसी की भी जान ले सकता है। जो बिट्टू है वो कैसे अपने आप को इस मुंजा के कैद से बचाएगा, अपने चाहने वालों को मुंजा से कैसे बचाएगा, ये सब जानने के लिए तो फिर से मैं कहूंगा कि आप लोगों को मूवी देखनी होगी। अब बात करते हैं कि मूवी में क्या क्या अच्छा है। देखो मूवी जब स्टार्ट होती है तो एक जैसे स्टोरी दिखाई गई है स्टार्टिंग में, तो वो एक ऐसा फील करवाती है कि हाँ भाई मूवी काफी ज्यादा हॉररफुल होने वाली है, काफी बढ़िया इसके ऊपर वर्क किया गया। स्टार्टिंग में तो वो सब फील होता है। हाँ, हॉरर भी मूवी के अंदर कहीं कहीं जगह तो बहुत बहुत ज्यादा डरावना दिखाया गया है, जो देखकर लगता है कि यार वाकई में यहाँ पर बहुत बढ़िया काम किया गया है। देखो मूवी जो है वो दो जॉनर के ऊपर, एक तो हॉरर प्लस कॉमेडी। कॉमेडी की अगर बात करूं तो वो मुझे हॉरर से काफी ज्यादा अच्छा लगा, क्योंकि इसमें कुछ कुछ सीन ऐसे होते हैं कि जिनको आप हंड्रेड परसेंट वापस लाकर भाई इसको बैक करके एक बार यार फिर से दिखा दो। लिटरली मेरा ऐसा मन किया जब मैं इस मूवी को थिएटर्स में देख रहा था तो यार मेरा मन किया कि यार यार ये वाला सीन यार मुझे फिर से देखना है। फॉर एग्जाम्पल कि जब बिट्टू और जो उसका कजन है, जब वो मुन्नी को ढूंढ लेते हैं, जो मुंजा कह रहा था कि मुन्नी को ढूंढो मुन्नी को ढूंढो, जब वो मुन्नी को ढूंढ लेते हैं तो मुंजा का रिएक्शन, जब वो मुन्नी को ढूंढ लेते हैं जो मुंजा का रिएक्शन प्लस में जो बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा होता है वो कमाल का होता है यार। वो वाला सीन मेरा ऐसा फील किया कि यार इसको एक बार और दिखा दो। खैर जब ये मूवी ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर, मतलब हॉटस्टार के ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर आ जाएगी तो वहां पर इस मूवी को मैं देखूंगा। मूवी में एक इमोशनल एंगल भी दिखाया गया है, जो दादी पोते का एक इमोशनल एंगल है वो भी काफी ज्यादा मुझे पसंद आया। अब मूवी में अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं, जो मेन जो कलाकार है Abhay Verma, जिन्होंने प्ले किया बिट्टू करेक्टर, वो मुझे ठीक ठाक लगे। मैं ये नहीं कह सकता कि बहुत हाई तरीके से उनको या बहुत बढ़िया तरीके से उनको दिखाया गया, नहीं, वो ठीक है यार, आप उससे काम चला सकते हैं। लेकिन बिट्टू का जो कजन है जिसको प्ले किया है तरण सिंह ने, उनकी परफॉर्मेंस मुझे काफी ज्यादा पसंद आई। जो उनकी कॉमेडी टाइमिंग है, जितना भी उनको स्क्रीन टाइम दिया गया है उस स्क्रीन टाइम में वो काफी ज्यादा एक, जब भी वो स्क्रीन पे आते हैं आपको एंजॉय ही मिलता है, मतलब एक एंटरटेनमेंट मिलता है। उनकी जो कॉमेडी टाइमिंग है वो काफी बढ़िया है, उनके डायलॉग जो है वो काफी बढ़िया रखे गए हैं। बाकी जब जितने भी कलाकार उन्होंने अच्छा काम किया है। अब मूवी में ये तो होगी अच्छी अच्छी बातें, अब इसमें कोई कमी है या नहीं। देखो कमी की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले इसमें जो मुंजा जो करेक्टर दिखाया जा रहा है उसको आप एक तरीके से जिस तरीके मतलब दिखाया गया उसको आप एक बहुत खतरनाक तरीके से दिखाना चाहिए था।
डेंजरस उसको दिखाना चाहिए था, लेकिन वो सब चीज नहीं है उसके अंदर। आप उसको कॉमेडी के तौर पर मतलब रिप्रेजेंट कर रहे हो। साथ ही साथ मूवी में हॉरर को और ज्यादा दिखाना चाहिए था, लेकिन वो सब चीजें नहीं होती हैं जिसमें डेप्थ में हॉरर दिखाने की जरूरत थी, लेकिन वो सब चीजें नहीं है इस मूवी में। आ, आप इसको एक हॉरर प्लस कॉमेडी की मूवी के तौर पर दिखाना चाह रहे हो। आप स्त्री के जिस तरीके की स्त्री मूवी थी उस लेवल को तो भाई साहब ये मूवी बिल्कुल भी टच नहीं कर पाती है। मूवी में कॉमेडी भी कहीं कहीं पर भी है, कहीं कहीं पर तो मूवी में उबासी भी आती है। इसके अलावा जो मुझे इस मूवी के अंदर इरिटेट किया वो है बिट्टू जो करेक्टर है, उसके ऊपर जो राइटिंग की गई है वो भाई साहब बहुत ज्यादा वीक है। उसको शुरू से लेकर आखिर तक एक आप डराते डरते हुए दिखाते हो, शर्माता है, डरता है, चीखता है, चिल्लाता है, बस यही कर रहा है पूरी मूवी के अंदर। उसके अंदर एक साहस नहीं उत्पन्न होता कि भाई साहब अब एक ऐसी टाइम आ चुका है कि भाई अब तेरे को अपने परिवार के लिए लड़ना है, लेकिन नहीं, वो सिर्फ डर ही रहा है उस पूरी मूवी के अंदर। वो एक साहस का दिखाना कि हाँ आप अपने डर के ऊपर काबू पा चुके हो, लेकिन पूरा नहीं, थोड़ा बहुत तो दिखाते, वो सब चीज नहीं है। तो वो एक वीक पॉइंट लगा मुझे इस मूवी के अंदर। अगर आप एक हार्डकोर हॉरर मूवी के फैन हो तो आपको ये मूवी डेफिनेटली निराश करेगी, लेकिन आप चाहेंगे कि एक लाइट हॉरर हो, थोड़ी बहुत कॉमेडी हमें देखने को मिल जाए, डेफिनेटली आपको मूवी जो है वो एंटरटेन कर देगी। और जो मुझे पर्सनली लगा कि यार देखो इस मूवी के अंदर जो छोटी छोटी चीजें थी उनके ऊपर भी अगर मूवी के मेकर्स अगर ध्यान देते तो मूवी काफी ज्यादा अच्छी हो सकती थी। फॉर एग्जाम्पल एक छड़ी वाला सीन होता है जो बिट्टू की दादी को दिखाया गया छड़ी यूज करते हुए मुंजा के खिलाफ, फिर ये जो छड़ी है वो बिट्टू के पास चली जाती है। तो यहाँ पर जो लूप जो दिखाए गए हैं वो भाई साहब वो कमियां जो है उसको अगर सही से फोकस किया होता उन कमियों को दूर करके तो मूवी काफी ज्यादा अच्छी हो सकती थी। और भी काफी सारे सीन हैं जिनके अंदर आप कमियों को, छोटी छोटी कमियों को अगर दूर करते तो मूवी बेटर हो सकती थी। कुल मिलाकर तो देखो मैं यही कहूंगा कि मूवी वन टाइम वॉच आप कंसिडर कर सकते हो, हाँ आपको शायद और ज्यादा भी पसंद आ सकती है। तो मेरी तरफ से तो देखो मैं इसको देना चाहूंगा six point five out of ten. अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो जैसे मैंने कहा कि भाई साहब आप जाइए एक बार तो आप इसको देखिए, आपको अच्छा लगेगा, एक एंटरटेनमेंट आपको मिल जाएगा। तो बस आज के लिए बस इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।